हेलो दोस्तों, रॉबर्ट ब्राउनिंग की अ Grammarian's Funeral एक बहुत ही मीनिंगफुल पोएम है। इस पोएम के अंदर रॉबर्ट ब्राउनिंग हमें एक जो सिंपल मैसेज देना चाह रहे हैं वो ये है कि हमें ज़िंदगी को जीना सीखना चाहिए या ज़िंदगी को जीना चाहिए। तो इसी एक बेसिक थीम के ऊपर ये पोएम लिखी हुई है, जिसके अंदर उन्होंने एग्जाम्पल लिया है ग्रामेरियन का। ग्रामेरियन एक ऐसा व्यक्ति होता है जो ग्रामर की स्टडी करता है। तो यहाँ पे वो जो ग्रामेरियन ले रहे हैं वो ग्रामेरियन एक ऐसा व्यक्ति है जो पूरी ज़िंदगी पढ़ाई के अंदर, लर्निंग के अंदर पूरी ज़िंदगी बिता देता है। और अब जब उसकी डेथ हो चुकी है तो उसका फ्यूनरल उसके स्टूडेंट्स या उसके डिसिपल्स उसका फ्यूनरल या अंतिम यात्रा निकाल रहे हैं। तो उस अंतिम यात्रा के दौरान जो बातचीत होती है उस बातचीत को एक यूलॉजी भी कहा जाता है। यूलॉजी मतलब किसी व्यक्ति के मृत्यु के पश्चात जो डिस्कशन किया जाता है उसे यूलॉजी कहते हैं। तो ये पोएम एक यूलॉजी फॉर्म में लिखी हुई है जिसके अंदर जो ग्रामेरियन है उसके स्टूडेंट्स, हो सकता है एक सिंगल डिसिपल या सिंगल स्टूडेंट बात कर रहा है या फिर हो सकता है कि मल्टीपल स्टूडेंट्स इस पोएम के अंदर बात कर रहे हैं। तो आइए इस पोएम का लाइन बाय लाइन मीनिंग जानते हैं और देखते हैं कि हम इस पोएम में से क्या सीख सकते हैं। सबसे शुरुआत में यहाँ पे लिखा हुआ है shortly after the revival of learning in Europe. तो यहाँ पे रिवाइवल का मतलब होता है कोई चीज़ उसका पुनर्जीवन होना, मतलब कोई ऐसी चीज़ जो आप मान लो भूल गए थे, अब अगर आप उसको वापस फिर से मेन स्ट्रीम में लाओगे तो उसे आप रिवाइवल कहोगे। तो यहाँ पे वो कह रही है ये जो पोएम है, ये जो घटना है वो उस वक्त में प्लेस कर रही है जब यूरोप के अंदर लर्निंग या सीखने का जो चलन है वो फिर से एक बार रिवाइव हो रहा है, मतलब फिर से एक बार वहाँ की जनता भी लर्निंग के ऊपर फोकस करने लगी है। तो उस वक्त के अंदर ये पोएम शुरू होती है। अब पहले स्टांजा के अंदर कहते हैं let us begin and carry up this corpse singing together. अब यहाँ पे सबसे शुरुआत में ही उन्होंने इमेज क्रिएट की है हमारे आगे कि वहाँ पे कॉप्स पड़ा है। कॉप्स मतलब मृतदेह या शव। तो एक हो सकता है एक डिसिपल या एक स्टूडेंट यहाँ पे बात कर रहे हैं। हम डिस्क्रिप्शन देते हुए कोशिश करेंगे कि आप एक ही कोई व्यक्ति इमेजिन करो, एक ही स्टूडेंट इमेजिन करो जो ये पूरी बातचीत कर रहा है। तो वो स्टूडेंट कह रहा है कि let us begin, चलो शुरुआत करते हैं। किस चीज़ की शुरुआत करते हैं? कैरी अप this corpse, इस कॉप्स को या इस मृतदेह को उठाने की हम कोशिश करते हैं, इसकी शुरुआत करते हैं सिंगिंग टुगेदर। सिंगिंग का वैसे देखा जाए तो सिंपल इंग्लिश में मीनिंग होता है गाना गाना, लेकिन यहाँ पे जो सिचुएशन है उस सिचुएशन के अंदर यहाँ पे मृत्यु हो चुका है और अंतिम यात्रा निकल रही है। तो अंतिम यात्रा के अंदर आपने देखा होगा अलग अलग धर्मों के अंदर मंत्र पढ़े जाते हैं। जैसे अगर हिंदू हैं आप तो हिंदुइज्म में भी अलग अलग मंत्र पढ़े जाते हैं, चैंटिंग किया जाता है, उसको सिंगिंग किया जाता है। सिमिलरली क्रिश्चियनिटी और इस्लाम के अंदर भी जब मृतदेह को उठाया जाता है तो कुछ मंत्र पढ़े जाते हैं, कुछ चैंटिंग की जाती है। तो यहाँ पे उसी को इस पोएम में सिंगिंग कहा गया है। तो सिंगिंग का एक मतलब ये भी है कि उसके अंदर क्या भावना है, जो स्टूडेंट है उसके अंदर ये भी भावना हो सकती है कि बजाय चैंटिंग कहे वो सिंगिंग कह रहा है, क्योंकि वो चाहता था शायद कि ये जो गुरुजी हैं वो इस पीड़ा से मुक्त हो जाए। अब शायद कहीं ना कहीं ये छोटी सी खुशी की बात है कि वो फिजिकल पेन से ऊपर चले गए हैं, क्योंकि उनकी अभी मृत्यु हो चुकी है। वो कह रहे हैं leave we the common crofts the vulgar thorpes each in its tether. और वो कह रहे हैं कि लीव we, बाकी हम सब जो लोग हैं उन सब को, जो स्टूडेंट है वो कह रहा है हम सब कॉमन है, हम सब सामान्य इंसान है। और साथ ही साथ वो कह रहे हैं वल्गर थॉप्स, वल्गर थॉप्स मतलब हम असभ्य भी हैं। और वो कह रहे हैं कि हम सामान्य और असभ्य लोगों को उनके उनके टेदर के अंदर, उनके उनके बाउंड्रीज के अंदर, उनके उनके परिस्थिति के अंदर जैसे है वैसे छोड़ देते हैं। और वो परिस्थिति क्या है, sleeping safe on the bosom of the plain cared for till cock crow. और वो कह रहे हैं कि हम सब जो कॉमन और असभ्य व्यक्ति हैं उनको वो सब अभी सोए हुए हैं। मतलब इसका ये मीनिंग हो सकता है कि ये जो घटना है इसका वक्त है एकदम सुबह का वक्त, जब सूरज भी ऊपर नहीं निकला हुआ है और बाकी की जो सारी कॉमन जनता है, बाकी सारे जो लोग हैं वो सभी अभी सोए हुए हैं। वो कहाँ पे सोए हुए हैं? सेफली बॉसम के ऊपर, ज़मीन के ऊपर, प्लेन ज़मीन के ऊपर वो सारे लोग सोए हुए हैं। और उन्हें अगर किसी चीज़ की चिंता है तो वो वही है कि कॉकरो, जब सुबह में मुर्गा बांग देगा तो उस वक्त उठेगा। कहने का अर्थ हुआ कि ये जो बाकी के सारे कॉमन लोग हैं, ये सारे लोग वक्त के हिसाब से चलते हैं। जब मुर्गा बांग देता है तो उठ जाते हैं, बाकी दिन भर काम करते हैं और फिर वापस शाम को सो जाते हैं। Look out if yonder be not day again rimming the rock row. और जैसे कि मैंने कहा था प्रीवियसली कि वहाँ पे हमने अंदाज़ा लगाया था कि शायद ये सुबह होने का वक्त है, तो यहाँ पे हमें क्लियर हो रहा है कि वो स्टूडेंट कह रहे हैं लुक आउट if yonder. अब वो उन्हें बाकी के सारे उसके साथ में जो स्टूडेंट है उनको वो कह रहे हैं कि लुक आउट, तुम उस दूर की उस दिशा में देखो कि अब तक वहाँ पे दिन नहीं है, अब तक डे ब्रेक नहीं हुआ है, अब तक सुबह नहीं हुई है। और वो कह रहे हैं कि जो रॉक्स है, जो बड़े बड़े पत्थर है दूर से, वो जहाँ पे खड़ा है वहाँ से जो दूर दूर पत्थर दिख रहे, उसके इर्द गिर्द अभी भी सूरज की रोशनी नहीं फैली हुई है। That is the appropriate country. और वो कह रहे हैं कि अब जहाँ पे वो दिशा दिख रहा है उस दिशा में देख के वो कह रहे हैं कि वो जो जगह है वो अप्रोप्रिएट है वो इस ओकेजन के लिए, इस परिस्थिति के लिए वो अप्रोप्रिएट है, वो करेक्ट कंट्री है, वो करेक्ट जगह है। There man's thought rarer intenser self gathered for an outbreak as it is ought chafes in the censer. और वो कह रहा है कि वो जो जगह है जिसकी दिशा में उसने पॉइंट आउट किया है, दिशा दिखाई हुई है, वो अप्रोप्रिएट जगह है। क्यों? क्योंकि वो जगह ऐसी है जहाँ पे रेरर लोग हैं, उस जगह पे बहुत ही विरल लोग हैं, ज़्यादा लोग वहाँ पे नहीं, वहाँ पे ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं है। साथ ही साथ वहाँ पे इंटेंसर व्यक्ति हैं। इंटेंसर व्यक्ति मतलब जो ज़िंदगी को गहराई से सोचते हैं, ऐसे नहीं कि बस ऊपर ऊपर ज़िंदगी को देखते हैं, या ऐसे लोग जिनका ज़िंदगी की ओर देखने का जो नज़रिया है वो काफ़ी गहरा है, ऐसे लोगों के लिए वो जगह है। और वो कह रहे हैं कि सेल्फ गैदर्ड, अभी हम सब लोग खुद ही यहाँ पे गैदर हुए हैं क्योंकि हमारे गुरुजी का हमें अंतिम संस्कार करना है। For an outbreak as it is ought chafes in the censer. और वो कह रहे हैं कि जैसे कि होना चाहिए था, हम सब अभी यहाँ से आउटब्रेक करेंगे, यहाँ से हम सभी निकलेंगे। और साथ ही साथ यहाँ पे सेंसर जो होता है, जो इस तरह का कुंड होता है जो विविध एक्टिविटीज़ के अंदर, अगर कोई रिलीजियस एक्टिविटी तो जिसके अंदर हम लोग कुछ जलाते हैं इनकेन स्टिक्स, तो ऐसी जगह है, इसके अंदर हम रगड़ के चैफेज, जो जिन चीज़ों का अच्छा स्मेल आता है, ऐसी कुछ चीज़ें हम वो सेंसर के अंदर डालेंगे क्योंकि यहाँ पे डेड बॉडी भी है। Leave we the unlettered plain its herd and crop, seek we sepulture on a tall mountain city to the top crowded with culture. और यहाँ पे वो कह रहा है कि लिव we, हम सब लोग जो अनलेटर्ड है, हम सब लोग जो अनएजुकेटेड हैं, उन सबको प्लेन के ऊपर, उन सबको ये ज़मीन के ऊपर ही रहने दो। और साथ ही साथ इस ज़मीन के ऊपर जहाँ पे जानवर हैं, हर्ड, हर्ड मतलब जो जानवरों का समूह होता है उसे हर्ड कहते हैं, और क्रॉप, क्रॉप मतलब यहाँ पे जो खेती की जाती है उसे क्रॉप कहते हैं। तो वो कह रहे हैं कि हम सब जो अनएजुकेटेड लोग हैं उन्हें ज़मीन के ऊपर, इन प्राणियों के बीच में, जानवरों के बीच में और खेती में ही रहने दो। और सीक we sepulture, और हम ऐसी जगह पे, सेपुल्चर मतलब कब्र, तो हम ऐसी जगह पे कब्र सीख कर रहे हैं, ढूंढ रहे हैं जहाँ पे टॉल माउंटेन है, एक ऊंचा सा माउंटेन है, पर्वत है, और उस पर्वत के टॉप के ऊपर, सबसे ऊंचले जगह के ऊपर जहाँ पे कल्चर है, जहाँ पे पूरी तरह से कल्चर भरा हुआ है या संस्कृति से भरा हुआ है, ऐसी जगह के ऊपर हम हमारे गुरुजी के लिए कब्र ढूंढ रहे हैं। तो ये कहने का मतलब क्या हुआ, जो शिष्य है, जो स्टूडेंट्स है, उनके मन के अंदर जो ग्रामेरियन है उसके लिए बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है। तो वो ये कहना चाह रहे हैं कि हमारे जो गुरुजी हैं उनके लिए हम ज़मीन के ऊपर कब्र नहीं बनाएंगे, उनके लिए हम बहुत ही ऊंचे पर्वत के सबसे ऊंचे स्थान पे, सबसे ऊंचे पॉइंट पे हम उनके लिए कब्र बनाएंगे। क्यों? क्योंकि वो बाकी सारे कॉमन लोगों से अलग है, इसलिए सबसे ऊंचाई पे उनका दर्जा है मृत्यु के बाद भी। All the peak soar but one the rest excels, clouds overcome it, no yonder sparkle is the citadel's circling its summit. और वो कह रहा है कि वो जो जगह है, वो जो माउंटेन है, वो जो पर्वत है, वो किस तरह का पर्वत है। वो कह रहे हैं कि ऑल the peak सोर, बाकी सारे वैसे अगर देखा जाए तो जो ऊंचाई की जगह होते हैं वो सारे तो शोर करते हैं, वहाँ पे तो काफ़ी ज़ोर से आवाज़ें आती है, हवाएं तेज़ी से बहती है। लेकिन ये जो पर्टिकुलर एक पर्वत वो शिष्य दिखा रहा है, वो जो स्टूडेंट दिखा रहा है, वो बाकी सबसे एक्सेल करता है, वो बाकी सबसे ऊपर है, बाकी सबसे अलग है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे क्लाउड्स ओवरकम है, वो जो पर्वत है उसके ऊपर, उसके नज़दीक में क्लाउड्स है। और वो कह रहा है यॉन्डर, वो देखो उस और दिखा रहा है कि उसी के पास में ही स्पार्कल, जो बिजलियां है, वो बिजलियां वहाँ पे चमकती है। और साथ ही साथ ये जो वहाँ पे ऐसे लगता है कि जिस तरह से समिट के ऊपर ये जो सबसे ऊंचा पॉइंट है वहाँ पे ये जो बिजलियां हैं वो गोल गोल घूमती रहती है, सर्कल करती रहती हैं। तो यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देने का मतलब ये हुआ कि वो जो जगह है वो बहुत ही खास है, क्योंकि वहाँ पे क्लाउड्स है, वहाँ पे बादल वहाँ पे पहुँच सकते हैं और साथ ही साथ जो बिजलियाँ हैं वहाँ पे बिजलियाँ कड़कती हैं, तो वो बहुत ही स्पेशल प्लेस है। Thither our path lies, wind we up the heights, wait ye the warning. और वो कह रहे हैं कि तिधर उस दिशा में हमारा जो पाथ है, हमारा जो रास्ता है वो उस दिशा में है और हम विंड अप करेंगे, क्योंकि अभी हमें ऊंचाई पे चढ़ना है तो हम अभी विंड अप करेंगे और एक लाइन में हम एक अच्छे फॉर्मेशन के अंदर हम लोग ऊपर जाएंगे। वेट ये the warning, तुम लोग किसकी वार्निंग का इंतज़ार कर रहे हो? वो कहने का मतलब यह है कि अब हमें शुरू करना चाहिए, तुम किसकी वार्निंग का या किसके आदेश का इंतज़ार कर रहे हो। और low life was the level's and the night's, he is for the morning. और अब वो यहाँ पे फिर से एक बार स्तुति कर रहा है ग्रामेरियन की और कह रहा है हमारी और लो लाइफ, हमारी जो ज़िंदगी है वो लो लाइफ है, बहुत ही सामान्य लाइफ है, और ये जो ज़िंदगी है वो लेवल के लिए है, ये प्लेन जो प्लेन ज़मीन पे रहते हैं उसके लिए और रात के लिए है, लेकिन जो ग्रामेरियन है वो मॉर्निंग के लिए है। तो यहाँ पे जो समय है, ये जो घटना हो रही है सुबह के वक्त में ये घटना हो रही है, तो इसी वजह से वो जो डिसिपल है, वो जो स्टूडेंट है, उसके मुंह से इस तरह के शब्द निकल रहे हैं, क्योंकि वो देख पा रहा है कि ये जो सुबह का वक्त है, जिस सुबह में हम ये अंत्य यात्रा निकाल रहे हैं, ये सही वक्त है हमारे गुरुजी के, हमारे ग्रामेरियन की अंत्य यात्रा के लिए।
Step to a tune, square chest, erect each head, beware the beholders. और वो अभी उन बाकी सारे स्टूडेंट्स को कह रहे हैं कि स्टेप टू the tune, सब लोग हम ट्यून के ऊपर, हम सब लोग जो यहाँ से जा रहे हैं, हम एक ट्यून के साथ, एक म्यूजिक के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे और हमारे जो सीने हैं वो स्क्वायर रखेंगे। क्यों? क्योंकि हमारे कंधे के ऊपर जो है, this is our master, famous, calm and dame, borne our shoulders. क्योंकि हमारे कंधे के ऊपर जो है वो हमारे मास्टर, वो फेमस है, बहुत ही पॉपुलर है और साथ ही साथ वो शांत है और मर चुके हैं, डेड है। तो यही कारण है कि हम सबको हमारे हमारे सीने जो है वो स्क्वायर रखने, सीने पूरी तरह से भरे हुए रखने हैं और हमारा जो सर है वो ऊंचा रखना है और जो आसपास से लोग देख रहे हैं उनको हमें निगलेक्ट करना है, उनके ऊपर हमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। अगले स्टांजा के अंदर पोएट कहते हैं, sleep crop and herd, sleep darkling thorpe and croft, safe from the weather. और अभी वो कह रहा है कि बाकी सारे जो तुम लोग हो वो तुम सब लोग सो, तुम सब लोगों को जो चिंता है वो क्रॉप की है, खेती की है और जानवरों की है। साथ ही साथ वो कह रहे हैं कि जो बाकी सब लोगों को बोल रहा है कि तुम सब भी लोग सो जाओ, डार्कलिंग और थॉप, बाकी सब कॉमन लोग जो तुम हो, तुम सब लोग सो जाओ, क्योंकि सुबह का वक्त है, तुम लोगों को उठने की ज़रूरत नहीं है। तुम सब लोग वेदर से, जो वातावरण है उससे तुम सब लोग सेफ हो। He whom we convoy to his grave aloft singing together, he was a man born with thy face and throat, lyric Apollo. अब वो कह रहा है कि ही, वो इंसान, हुम जिसे हम लोग हमारे कंधों पे उठा के कन्वॉय कर रहे हैं, जिसे हम ले जा रहे हैं उसके ग्रेव की तरफ, उसकी कब्र में दफनाने के लिए जिसे हम ले जा रहे हैं, गाना गाते हुए, सिंगिंग टुगेदर, सब लोग गाना गाते हुए जिसे हम लोग ले जा रहे हैं। He was a man, वो ऐसा इंसान था जो हम लोगों की तरह ही जिंदा हुआ था और उसका जो चेहरा था उसका जो चेहरा था वो हमारे चेहरों की तरह ही था और उसका जो गला था वो भी हमारी तरह ही उसका गला था, जिस तरह से लिरिक अपोलो का होता है। और शायद वो कहना चाह रहा है कि वो काफ़ी खूबसूरत था। Long he lived nameless, how should spring take note of winter would follow. और अब वो कह रहे हैं कि लॉन्ग ही लिव्ड, ये जो ग्रामेरियन है वो लंबे समय तक जिंदा रहा, नेमलेस, और उसका किसी को नाम तक पता नहीं था। How should spring take note, और वो कह रहा है कि किस तरह से जो स्प्रिंग का वातावरण होता है, स्प्रिंग का मौसम होता है, वो किस तरह से इस चीज़ को समझे कि उसके बाद विंटर आने वाला है। तो यहाँ पे वो कहना चाह रहे हैं कि ये जो ग्रामेरियन था वो गुमनाम जिंदगी जीता रहा और उसे ये समझ में ही नहीं आया कि एक मौसम के बाद दूसरा मौसम आता रहता है। उसे ज़िंदगी का स्ट्रक्चर ही नहीं समझा कि वक्त बीतता चला जाता है।
Till lo the little touch and youth was gone. और उसे ये समझ में ही नहीं आया कि धीरे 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 उसका यूथ, उसकी जो जवानी थी वो धीरे धीरे चली गई और उसे ये समझ में ही नहीं आया। Cramped and diminished moaned he, new measures other feet anon, my dance is finished. No, that's the world's way, keep the mountain side, make for the city. अब लेकिन जब उसकी जवानी चली गई तब वो क्या हो गया, क्रैम्प्ड हो गया और डिमिनिश्ड हो गया। क्रैम्प्ड होना मतलब आकार में वो छोटा सा, थोड़ा छोटा हो गया। उसका जो शरीर था वो हो सकता है पहले काफ़ी अच्छा था, धष्ट पुष्ट था, वो बलवान दिखता था, लेकिन अभी वो क्रैम्प दिखने लगा और साइज में वो डिमिनिश हो गया, वो छोटा हो गया। तब वो उसने मोन किया, तब वो जो ग्रामेरियन था वो बोले new measures other feet anon, और वो कहने लगा कि अब मुझे और कुछ नया करना है, न्यू मेजर्स करना है। और उसने विचार किया कि माई डांस is finish, कि क्या मेरा जो डांस है, जो मैं कर रहा हूँ, मैं जो सीख रहा हूँ, उस चीज़ में उन्हें खुशी आ रही थी। उस वक्त वो ग्रामर सीख रहे थे तो उसे वो डांस कर रहे हैं, जो या मेरा जो कर्तव्य है वो फिनिश हो गया। यहाँ पे वो क्वेश्चन मार्क लगा मेरा, वो खुद को ही वहाँ पे पूछ रहे हैं कि जवानी ख़त्म हुई है, अभी मेरी सिर्फ जवानी ख़त्म हुई है और मेरा जो शरीर है वो थोड़ा सा डिमिनिश हो गया, थोड़ा सा वीक हो गया, कमज़ोर हो गया, तो क्या इस वजह से मेरा डांस फिनिश हो जाएगा? नो, नहीं, ये जो है ये बाकी सारी दुनिया का जीने का तरीका है। वो करे that is the world's way, इस तरह से बाकी के सारे लोग जीते हैं। और ये कहते हुए ही जो स्टूडेंट है वो बाकी सारे उसके साथ में जो अंत्य यात्रा में स्टूडेंट्स है उन्हें वो निर्देश दे रहा है कि keep mountain side, make for the city. हमें माउंटेन के ऊपर नज़र रखते हुए शहर के बीच में से माउंटेन के ओर गुजरना है। He knew the signal and stepped on with pride over men's pity. अब वो कह रहे हैं कि जो ग्रामेरियन था वो ग्रामेरियन को उसे ये पता था, he knew, उसे सिग्नल पता था। बाकी सारे लोग अब जबकि उसकी तबीयत, उसका जो शरीर है वो कुछ कमज़ोर दिखने लगा था, तो उसे वो जो सिग्नल था, शरीर का जो सिग्नल था उसे वो पता था, और फिर भी वो प्राइड के साथ, गर्व के साथ वो स्टेप डाउन करता रहा, वो आगे बढ़ता रहा। मैन्स पिटी, इंसान की जो दया है उस दया के ऊपर वो आगे जाता रहा। बाकी सारे लोग उसको देख के हो सकता है दया दिखाते होंगे, अरे कितना कमज़ोर दिखने लगा है, इसका शरीर अजीब दिखने लगा है। बाकी सारे लोग जब दया करते तो उस दया के ऊपर वो स्टेप ऑन करके उस दया को कुचल के वो आगे बढ़ता रहा। Left play for work and grappled with the world, bent on escaping what's in the scroll, quoth he, thou keepest furled, show me their shaping. और जो ग्रामेरियन था उसने क्या किया, उसने लेफ्ट प्ले फॉर वर्क, खेल कूद या बाकी जो ज़िंदगी के काम थे वो उसने अपने काम के लिए छोड़ दिए। उसका काम क्या था ग्रामेरियन का? पढ़ाई करना, लर्निंग करना। तो उसने खेल कूद या एंजॉयमेंट, उसने सब कुछ अपने काम के लिए छोड़ दिया और ग्रैपल, बाकी सारी जो दुनिया थी उससे वो ग्रैपल हो गया, उससे वो अनजान हो गया। और bent on escaping, bent on का मतलब ठान लेना, और उसने ये ठान लिया कि what is in the scroll, वो ये जान के रहेगा कि आखिर ये जो स्क्रोल है, अब यहाँ पे अनजाने कोई भी स्क्रोल मतलब जिस तरह से पुराने ज़माने में मैसेजेस दिया करते थे इस तरह से ऐसे स्क्रोल करके, तो उस एक स्क्रोल को देख के वो करने लगा what is in the scroll, इस स्क्रोल के अंदर आखिर क्या है जिसे हम लोग फल, जिसे बाकी सारे लोग फल करके या अच्छे से ऐसे टाइट पैक करके रखते हैं। शो मी देयर शेपिंग, मुझे ये स्क्रोल तुम सब लोग दिखाओ। There is who most studied man the bard and the sage give. और वो कहने लगा कि there is, वो खुद को कहने लगा कि यहाँ पे जो मैं हूँ वो बहुत ही स्टडीड, मैं बहुत ही ज़्यादा पढ़ा लिखा इंसान हूँ, मैं बार्ड हूँ, मैं कवि भी हूँ और मैं एक संत भी हूँ, मैं एक सेज भी हूँ। मुझे तुम लोग ये स्क्रोल दो, ये ऐसा स्क्रोल जिसे तुम सब लोगों ने बंद करके रखा हुआ है। और फिर उसने क्या किया, सो ही गॉन हिम, और फिर वो जो स्क्रोल था उसे उसने लिया और straight got by heart that book to its last page, और वो जो स्क्रोल था उस स्क्रोल को उसके आखिर के पेज तक उसने पूरा पढ़ लिया और बाय हार्ट कर लिया, पूरा अच्छी तरह से उसने समझ लिया। और फिर यहाँ पे डिसिपल कह रहे हैं लर्न we found him, और फिर जब वो स्क्रोल को ग्रामेरियन अच्छे से समझ गया तो उस परिस्थिति में he was learn, learn मतलब वो अभी सब समझ गए थे, पूरा वो पढ़ चुके थे, और उस परिस्थिति में हम सब लोगों ने उन्हें पाया। Yes, but we found him bald too, eyes like lead, accent uncertain. और फिर वो कह रहे हैं कि वो पढ़ चुके थे, वो सब पूरा पढ़ लिख चुके थे जब हमने उन्हें पाया, लेकिन उस वक्त जब हमने उन्हें पाया he was bald too, bald मतलब टकल पड़ चुका था, उनके जो बाल थे वो बाल भी अभी झड़ चुके थे, और साथ ही साथ उनके जो आईज थी, उनकी जो आंखें थी वो लीड की तरह, लीड एक धातु होता है जिसके ऊपर कोई शाइन नहीं होती, तो उनकी जो आंखें थी उनमें से पूरी चमक चली गई थी और उनका जो एक्सेंट था, जो उनका आवाज़ था वो अनसर्टन हो गया था। तो किसी का आवाज़ अनसर्टन कब हो जाता है? जब उनके अंदर ऊर्जा की कमी होती है, जब वो ठीक से बोल नहीं पाएंगे। तो यहाँ पे वो कहना चाह रहे हैं कि उनके सर से बाल झड़ चुके थे, उनके आंखों में से रोशनी कम हो चुकी थी और उनकी आवाज़ भी कम हो गई थी। Time to taste life another would have said, Up with the curtain. अब यहाँ पे जो स्टूडेंट है वो गेस कर रहा है कि उस परिस्थिति में जब उनके सर के बाल झड़ चुके थे, आंखों से रोशनी चली गई थी और आवाज़ भी कम हो गई थी, तो बाकी और भी कोई अनदर वुड, कोई भी और इंसान होता तो वो कहता कि टाइम टू टेस्ट लाइफ, अब सही वक्त आ गया है कि जब मैं ज़िंदगी का मज़ा ले सकता हूँ। और वो कहता कि अप विद the curtain, यहाँ पे वो सिम्बॉलिकली कह रहे हैं कि चलो अभी जो पर्दे हैं वो पर्दे उठा लो, क्योंकि अब ज़िंदगी जीने का वक्त आ गया है। This man said rather, लेकिन this man मतलब ग्रामेरियन, उसने कहा actual life comes next, patience a moment. लेकिन ग्रामेरियन ने कहा कि जो एक्चुअल ज़िंदगी है वो मृत्यु के बाद आती है, नेक्स्ट मतलब इसके बाद एक्चुअल ज़िंदगी आने वाली है। और पेशेंस रखो, एक पल के लिए तुम सब लोग पेशेंस रखो, धैर्य रखो। Grant I have mastered learning's scrabbled text, still there is the comment. Let me know all, prate not of most or least, painful or easy, even the crumbs I would fain eat up the feast, I nor feel queasy. और यहाँ पे वो कह रहे हैं कि थोड़ा देर पेशेंस रखो तुम सब लोग। क्यों? क्योंकि मैंने अभी मास्टरी कर ली है, वो जो स्क्रोल था उस स्क्रोल के अंदर जो मैसेज था, वो जो लिखा हुआ था, उसके ऊपर मैंने मास्टरी कर ली है। भले ही वहाँ पे क्रैबल टेक्स्ट था, मतलब टेढ़े मेढ़े अक्षरों में लिखा हुआ था, अच्छे से नहीं लिखा हुआ था, फिर भी मैंने एफर्ट्स लेके उसके ऊपर मास्टरी कर ली है स्टिल, लेकिन फिर भी उसके नीचे जो कमेंट लिखी हुई है वो कमेंट मैंने अभी अच्छे से पढ़ी नहीं है, वो मैंने अच्छे से समझी नहीं है। Let me know all, मुझे सब अच्छे से समझ लेने दो। Prate not of most or least, मैं इसके ऊपर ध्यान नहीं दूंगा कि मोस्ट, मैंने अगर वहाँ पे 100 कंसेप्ट थे तो मैंने अधिकतर कंसेप्ट सीख लिए या थोड़े से कंसेप्ट सीख लिए। पेनफुल और इजी, डिफ़िकल्ट कंसेप्ट सीख लिया या इजी कंसेप्ट सीख लिए, इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इवन टू क्रम्स, मुझे वो जो सीखना है वो पूरा गहराई तक, उसके आखिर के क्रम्स तक, आखिर के हिस्से तक मुझे सीखना है। I would fain eat up the feast, और मैं उसे किसी फीस्ट की तरह उसके आखिर के वर्ड तक, आखिर के कंसेप्ट तक मैं किसी फीस्ट की तरफ, किसी पार्टी में जो मेज़बानी दी जाती है, जो स्वादिष्ट भोजन दिया जाता है, उस भोजन की तरह मैं उस हर एक कंसेप्ट को समझ लेना चाहता हूँ। और मैं उतना समझने के बाद भी मुझे क्वीजी नहीं फील होगा, मुझे असहज फील नहीं होगा। Oh such a life as he resolved to live when he had learned it, when he had gathered all books had to give. और वो कह रहा है कि सच अ लाइफ, इस तरह की ज़िंदगी उन्होंने रिजॉल्व किया था, उन्होंने तय किया था जीने का, तब जबकि वो सब कुछ सीख चुके थे और जब उनके पास वो गैदर कर चुके थे, जमा कर चुके थे हर उस तरह का बुक्स जो वो और किसी को भी दे सकते थे। सूनर ही स्पंडित, और फिर जल्दी ही वो उसके ऊपर स्पंड करने लगे और उसके ऊपर वो विचार करने लगे। Image the whole then execute the parts, fancy the fabric, quiet ere you build, ere steel strike fire from cords, ere mortar dab stick. और फिर यहाँ पे वो जो ग्रामेरियन था उसके विचार किस तरह के थे, वो कह रहा है कि इमेज the whole, पहले हमें पूरा जो परिस्थिति है उसे हमने इमेज कर लेना चाहिए, उसे हमने इमेजिन कर लेना चाहिए और फिर part by part, part by part हमें उसे एग्जीक्यूट करना चाहिए, उसे एक्शन में उतारना चाहिए। और वो कह रहे हैं फैंसी the fabric, और फिर हमें उसके जो फैब्रिक है, उसके जो छोटे छोटे हिस्से हैं, जो फैब्रिक के अंदर जो मान लो कोई कपड़ा है, वो कपड़ा किस तरह से छोटे छोटे रेशों से, धागों से बना हुआ होता है, ठीक उसी तरह से हम इमेजिन कर सकते हैं कि पहले हमें पूरा कपड़ा किस तरह से बनाना है वो इमेजिन करना है और फिर उसके एक एक धागे को हमें बुनते जाना है। क्वाइट, और फिर शांत रहो। बिफोर you build, air का मतलब होता है बिफोर, इससे पहले कि तुम बिल्ड करो, कुछ बिल्डिंग बनाओ, उससे पहले कि जो स्टील है, जो लोहा है, वो भट्टी के अंदर, फायर के अंदर, आग के अंदर वो जाए, उससे पहले कि तुम जो मोटर होता है, जो हम बिल्डिंग बनाते वक्त जो रेती और सीमेंट को मिला के मोटर बनाते हैं, वो जो ब्रिक होता है उस ब्रिक के ऊपर पड़े, इससे पहले तुम लोग शांत रहो और इमेज the whole करो, पूरी सिचुएशन को, पूरी बिल्डिंग को पहले तुम लोग इमेजिन कर लो कि आखिर बिल्डिंग किस तरह से बनानी है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैंने पहले दो स्टांजास को कवर किया है। पार्ट 2 के अंदर जो रिमेनिंग दो स्टांजास है उन्हें हम कवर करेंगे।